अब हम बात करते हैं ROM के। What is ROM? ROM stand for read only memory, जो सिर्फ और सिर्फ रीड करता है मेमोरी को। It this in this memory we can use only read but can not write, इसमें राइट ऑन इट। इसमें जो है सिर्फ रीड कर सकते हैं, इसमें राइट नहीं कर सकते, लिख नहीं सकते। ROM data is permanently, ROM का जो डेटा होता है वो परमानेंटली होता है ड्यूरिंग इसमें क्रिएशन ऑफ इंफॉर्मेशन, जब जो है कोई इंफॉर्मेशन क्रिएट करें। अब उसके वो क्या कहलाता है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी। अब आपके पास जो रैम था वो वॉलेटाइल मेमोरी था और ये जो है इसमें ROM आपके पास नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। इसका मैं मिसाल यहाँ पे दूँ कि आपके पास जो है एक एलसीडी है, एक एलसीडी के बाद जो है यहाँ पे एक आपके पास जो है सीपीयू है। अब सीपीयू में क्या होता है, यहाँ पे आपके पास जो है इसके सामने एक माउस पे आता है कीबोर्ड होता है। अब कीबोर्ड के बाद जो है आपके पास एक माउस होती है। अब उसमें क्या होता है कि यहाँ पे आपने क्या करना है कि जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे तो तब जो है ये यहाँ पे कनेक्ट रहेगा। सेम इसी तरह इसको सीपीयू से कनेक्ट करेंगे तो ये यहाँ पे परफॉर्म करेगा। अब इसमें क्या होता है, उन सब का जो काम होता है, जैसे कंप्यूटर ऑन हुआ और उसके बाद फिर ऑफ हुआ, ये सारी चीज़ें जब कंप्यूटर ऑन होता है तो इसमें जो है हमारे पास ROM बताता है कि आपके पास जो है क्या क्या चीज़ें कनेक्ट हैं और लास्ट टाइम जो है आपने क्या क्या चीज़ें किया था। मिसाल के तौर पर कि एक इंसान की मैं एग्जांपल दूँ तो जब हम रात को सो जाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम सुबह जैसे उठ गए तो हमारे पास जो है सारी चीज़ें पहले वाले भूल गए। तो सेम इसी तरह हमारे पास जो है रैम है, इसमें सॉरी एक ब्रेन है जो हमें भूलने की उसमें भूलने नहीं देता। तो रैम ROM का भी यही काम है कि आपके पास जो है कोई चीज़ आपने कंप्यूटर को ऑफ किया, जब दोबारा ऑन किया तो तब भी जो आपको वो ROM चीज़ें परमानेंट सेव करता है कि आपको बताता है कि आपके पास जो है क्या क्या चीज़ें लगे हुए हैं और लास्ट टाइम जो है आपने क्या क्या चीज़ें आपके पास स्टोर हैं। ये इनका काम है। रैम उसमें ROM का और रैम में फ़र्क यही है कि ROM जो है वॉलेटाइल है और ROM जो है नॉन वॉलेटाइल है। अब इसमें क्या है कि रैम तो जैसे कंप्यूटर को ऑफ किया, रैम की जितने भी चीज़ें हैं वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और ROM में जितने भी चीज़ें हैं वो सारे सेव ही रहेंगे। तो यहाँ पे जो है एक इसमें टाइप्स ऑफ रैम के बारे में आपको बताता चलूँ। अब आपके पास ROM टाइप्स हैं, यहाँ पे जो है पी ROM, अब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, ये एक ऐसा उसमें ROM है जो एक बार अगर इसको रीड करें तो वो परमानेंट सेव रहता है। उसके बाद जो है ई पी ROM, इसका जो है erasable P ROM, programmable read only memory. अब इसका काम ये है कि आपके पास जो है अगर इसको एक बार सेव किया है तो इसको इसके ज़रिए जो है आप इरेजेबल कर सकते हैं। अल्ट्रा वायलेट लाइट के मदद से इसको एक बार सेव करके बाद में इसको इरेज भी कर सकते हैं। और उसके बाद जो है ये E E P R O M, अब इसका काम ये है कि electric electrically erasable P ROM, यहाँ पे जो है प्रोग्राम रीड ओनली मेमोरी। अब इसमें ये हो सकता है कि जो इलेक्ट्रिकल है उसको भी जो है इलेक्ट्रिकल चार्ज है उसको भी आप जो है एक बार रिमूव कर सकते हैं, रेज कर सकते हैं। अब उसके बाद जो है ज़्यादा उस पर ROM के बारे में अगर जानना है तो यहाँ पे जो है बी आई ओ एस अगर डिलीट इसमें बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपके पास जो है उसमें इसकी पूरी डिटेल आ जाएगी ROM की। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।